हेलो एवरीवन, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। आज जो हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आए हैं वो हम लेकर आए हैं कि ओम के नियम की उत्पत्ति। ठीक है, तो ओम का नियम मैंने आपको करवाया नहीं क्योंकि ये बेसिक आपको आता ही होगा, टेंथ में आपने पढ़ा होगा। ओम का नियम क्या होता है, अगर हम किसी क्या है चालक में वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो उसमें उत्पन्न होने वाली जो धारा होती है, ठीक है, उसमें उत्पन्न वाली उत्पन्न होने वाली जो धारा होती है वो विभवांतर के क्या होती है, समानुपातिक होती है। ठीक है, तो यही आपका क्या है, ohm's law. और उसके लिए क्या होती है कंडीशन, यानी उसके लिए क्या क्या आपकी शर्तें होती है कि ताप दाब जो ये भौतिक अवस्थाएँ होती हैं वे समान होनी चाहिए। ठीक है, तो जब आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, प्रोपोर्शनल का साइन हटाया होगा, तो एक कांस्टेंट वैल्यू ली होगी आर। ठीक है, तो यही हमें यहाँ पे प्रूव करना है कि V upon I equal to R हमें लेके आना है। ठीक है, ohm's law हमें यहाँ पे क्या करना है, सिद्ध करना है, उसकी उत्पत्ति करनी है। ठीक है, तो इतना चलो इसको स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, माना हम इसमें देख लेते हैं क्या थ्योरी हमने लिखी है। माना चालक तार की लंबाई, हमने एक चालक तार लिया, ठीक है, सपोज ये लिया हमने कोई एक चालक तार लिया, ठीक है, जिसकी लंबाई कितनी है, एल है, ठीक है, इसका क्षेत्रफल कितना है, ए है, ठीक, और इसमें हमने क्या करा, एक वी विभवांतर की क्या लगा दी, बैटरी लगा दी, ठीक है, मान लो ये प्लस ये माइनस, जिसके कारण क्या होगा, इसमें एक करंट, इसमें एक धारा उत्पन्न होगी, यानी धारा प्रवाहित होगी जो जिसकी जिसको हमने आई लिखा है, ठीक है, तथा पर, तथा तार के प्रति एकांक आयतन में, यानी मान लो ये अगर ये तार का आयतन अगर ले हम, तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, आपको पता है जो करंट प्रवाहित होगी वो किसके कारण होगी, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के, तो इसमें जो मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो कितनी है, एन है, ठीक है, और जो इन इलेक्ट्रॉनों का औसत वेग होगा, इसके अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे जिनका जिनका क्या होगा, जिनका कुछ वेग होगा, औसत वेग होगा, ठीक है, उसको हमने ले लिया वीडी, ठीक है, इन इलेक्ट्रॉनों का जो वेग होगा उनको ले लिया हमने वीडी, आपको पता ही है अनुगमन वेग होता है, ठीक है, ये मैंने पिछली वीडियो में सब पढ़ा दिया। तो यहाँ पे जो ये करंट आई है, आपकी जो धारा आई है, इसका मान कितना होता है, I इक्वल टू, ये हमने अभी प्रूव किया था पिछले, minus N E A V D, ठीक है, इतना हमने इसको प्रूव किया था। तो ये फॉर्मूला हमने पहले प्रूव कर चुके हैं, ठीक है, यानी हमने सिद्ध किया था ये आई और वी डी में संबंध यहाँ पे हमने निकाला था। यहाँ पे आपका एन क्या हो गया, आपके मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो गया प्रति एकांक आयतन में, ई यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों पर आवेश, ए यहाँ पे जो चालक तार है उसका क्षेत्रफल, और वी डी यहाँ पे अनुगमन वेग, ठीक है। तो ये हमने जो फॉर्मूला लिखा है ये हमने पहले सिद्ध किया है, तो आप पिछली वीडियो में जाके देख सकते हो उसे। अब जैसे ही हम यहाँ पे क्या करते हैं, वैद्युत विभवांतर अप्लाई करते हैं, ठीक है, तो इसके अंदर एक वैद्युत क्षेत्र भी उत्पन्न हो जाता है ई, जिसकी दिशा कहाँ होती है, प्लस से माइनस की तरफ। तो ये वैद्युत क्षेत्र की जो वैल्यू होगी वो क्या होती है, वी अपॉन एल, ठीक है, तार के जो भीतर वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है वो होता है आपका वी अपॉन एल, ठीक है। और इस वैद्युत क्षेत्र के कारण क्या होता है? इन इलेक्ट्रॉनों पे क्या होता है? एक अनुगमन वेग उत्पन्न होता है जो इलेक्ट्रॉनों को कहाँ से माइनस से प्लस की ओर ले जाता है, ठीक है? उस अनुगमन वेग का मान कितना होता है? वी डी इक्वल टू, ये भी हमने पहले निकाला है, minus E tau M E vector, ठीक है? तो ये भी हमने पहले सिद्ध किया है। तो ये तीन फॉर्मूले हमने पहले से सिद्ध कर रखे हैं, इसे मान लेते हैं टू, इसको ले लेते हैं थ्री, ठीक है? अब हम क्या करेंगे, इस वीडी का मान समीकरण वन में रख देंगे। कहाँ रख देंगे? समीकरण एक में। तो समीकरण तीन का मान समीकरण एक में रखने पर, तो रख देते हैं वीडी की जगह, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, I equal to minus N E A, ठीक है, और ई माइनस का ई इसमें होता है माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा, ठीक है, E tau M into E vector, ठीक है, इतना हमने पढ़ लिया इसमें। अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ देखते हैं, इसको क्या कर सकते हैं हम, एन को तो एन लिखेंगे, ई और ई कितना हो जाएगा, ई स्क्वायर हो जाएगा, एक आपका ए आएगा, एक आपका टाउ आएगा, एक आपका एम आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे ई, ई वेक्टर है, और ई वेक्टर अभी हमने यहाँ पे निकाला हुआ है, ई वेक्टर की वैल्यू क्या है, वी अपॉन एल, तो इसको भी हम रख देते हैं यहाँ पे वी अपॉन एल, ठीक है। तो इतना हमने इसको, इसकी वैल्यू यहाँ पे हमने रख दी, यहाँ पे लिख लेना ई का मान, ठीक है, रखने पर हमने यहाँ पे ई का मान रख दिया यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, यहाँ से आपको क्या निकालना, आपको बनाना है वी अपॉन आई, ठीक है। तो आपको पता है वी इधर है, आई इधर है, तो आपको आई इसके नीचे ले जाना पड़ेगा वी, तो मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ वी अपॉन आई, और बाकी जो सब होगा वो आपको उधर लेके जाना पड़ेगा, तो एम एल ऊपर चले जाएगा, ठीक है, और यहाँ कितना बन जाएगा N E A square A tau, ठीक है, इतना आपका ये बन गया, ठीक, इतना आपको समझ में आया। एक मिनट है, आपको दिखा नहीं होगा। हमने क्या करा, इस वी के नीचे ले गए आई को, ठीक है, और ये एम एल तो चला जाएगा इधर और ये चला जाएगा उसके अपॉन में, ठीक है, इतना आपने प्रूव कर दिया। अब आपको क्या है, ये जो पूरा होता है ना, ये आपका एक नियतांक की तरह काम करता है, ठीक है, तो इसको हम ले लेते हैं आर, ठीक है, आर यानी प्रतिरोध, ठीक है, यहाँ पे आर की जगह हमने कितना रखा, M L N E square A tau, क्योंकि इनकी वैल्यू नियत होती है, तो ये पूरा एक नियतांक का काम करेगा, जिसको हमने ले लिया आर, ठीक है, आर यानी प्रतिरोध, प्रतिरोध। तो यही इनमें क्या था, संबंध था, वी, यही हमारा क्या होता है, ओम का नियम भी होता है, ओम का नियम, ठीक है, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, V upon I equal to R, और यही हमें यहाँ पे सिद्ध भी करना था, ठीक है। तो इतना आपको या, आ, समझ में आया होगा। यहाँ पे आप अगर देखना चाहो तो यहाँ पे एम क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान होता है, एल होता है यहाँ पे चालक की लंबाई, अभी हमने देख लिया, एन आपके इलेक्ट-, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ई इलेक्ट्रॉनों पर आवेश है, यहाँ पे क्षेत्रफल और एक है टाउ, ठीक। तो इतना हमने इसमें देख लिया। तो इतना था आपका ओम का नियम। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.